Hello guys, welcome back to my YouTube channel RISHIMUNI। तो आज हम लेकर आ चुके हैं फोर्टीन्थ वीडियो इस Comparison वाली सीरीज़ में, और आज हम कंपेयर करेंगे India को उसके एक और पड़ोसी कंट्री से, यानी कि आज हम बात करने वाले हैं Bhutan कंट्री के बारे में। तो बिना किसी डिले के आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये जो आपको फ्लैग दिखाई दे रहा है तो ये फ्लैग ऑफ कोर्स India का है, और आपको जो बाजू का जो फ्लैग दिखाई दे रहा है तो ये फ्लैग जो है तो ये Bhutan कंट्री का है। आप देख सकते हैं उनका जो मिथिकल क्रिएचर है, जो मिथिकल क्रिएचर सेम आपको, अ, चाइना को भी देखना, चाइना को भी, अ, चाइना में भी आपको देखने को मिलता है, जो कि है ड्रैगन। तो आप देख सकते हैं, ठीक है, ये है Bhutan का फ्लैग। आगे जाते हैं। उसके बाद, अ, ये जो आप मैप देख सकते हैं, हम Political Map के बारे में बात कर रहे हैं। तो आपको लेफ्ट साइड में जो मैप दिखाई दे रहा है तो ऑब्वियसली जो हमारा प्यारा भारत है तो उसका मैप है। उसके बाजू में ही आपको यहाँ पे अगर देख सकते हैं आप तो यहाँ पे Bhutan लिखा हुआ है। तो अगर इसको आप जूम आउट करेंगे तो Bhutan कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देगा कि जो अलग-अलग, अ, जो प्रोविंसेस है Bhutan में, तो आप वो, अ, बारीकी से देख सकते हैं। आप इसे गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं कौन सा एरिया कहाँ पे, बट आपको इतना डिटेल में, डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Bhutan कहाँ पे है, उसके आजू-बाजू के जो राज्य कौन से हैं, तो उससे ही ज़्यादा, अ, आप बोल सकते हैं कि उससे ही ज़्यादा वेटेज रहेगा, ना कि कौन-कौन से प्रोविंसेस है, ठीक है। Then आगे जाते हैं। अभी बात करते हैं कि जो दोनों Nations है यानी कि India और Bhutan, इनके बीच के रिलेशंस कैसे हैं, मतलब कैसे हैं, मतलब अच्छे हैं, खट्टे हैं, देख, देखते हैं। India की बात करेंगे तो India और Bhutan जो है तो वो काफ़ी सदियों से आप बोल सकते हैं कि जब से तैयार हुए तभी से बो-, बोल सकते हैं कि, अ, एक, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। बट उनका जो आप बोल सकते हैं कि जो, अ, शेयरिंग है, जो टाइज का शेयरिंग वो कब स्टार्ट हुआ था, वो हुआ था 1910 में, जब, अ, आप बोल सकते हैं कि Bhutan के किंगडम की, अ, जो हमारे जो ब्रिटिश India जो राज करता था, हमारे ब्रिटिशर्स राज करते, तो उनके बीच एक बोल सकते हैं कि एक ट्रीटी साइन हुई थी 1910 में, जिसके तहत ऐसा कहा गया था कि Bhutan के जो इम्पोर्टेंट, अ, डिसीजंस रहेंगे तो वो मतलब ब्रिटिश India ही लेगा, ब्रिटिश India उनके इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेगा, क्योंकि, अ, आप, अ, इंडिपेंडेंट जो तिब्बत जो रीजन था तो वो भी इंडिपेंडेंट था, then China में जो चिंग डायनेस्टीज थी तो वो भी इंडिपेंडेंट थी, तो ताकि उनसे बचे रहे तो इसकी वजह से जो Bhutan के, Bhutan के किंगडम ने जो उनके जो इंपॉर्टेंट डिसीजंस है तो वो ब्रिटिश India लेगा, तो वो, अ, जो ट्रीटी है वो साइन की थी 1910 में। तो आपको अगर पता नहीं होगा तो Bhutan और India, अ, आप बोल सकते हैं कि ऑलमोस्ट 700 किलोमीटर की बॉर्डर शेयर करता है। तो India और Bhutan के जो रिलेशन है तो डीप रिलीजियस कल्चरल लिंक्स है, ये मतलब आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मतलब बहुत सारी चीज़ें जो है मतलब वहाँ के जो लोग हैं वो हमारे India में पढ़ने को आते हैं। Then जो बुद्धिज़्म है यानी कि जो गुरु पद्म संभवा जो थे तो एक बुद्धिस्ट सेंट थे, तो उन्होंने काफ़ी इन्फ्लुएंशियल रोल प्ले किया था, क्योंकि अगर आपको पता होगा जो बुद्धिज़्म है तो वो नेपाल में आप बोल सकते हैं ओरिजिनेट हुआ था। उसके बाद फिर जो भारत था तो भारत में काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि ऑलमोस्ट, अ, हाफ, अ, हाफ नेशन में वो स्प्रेड हुआ। उसके बाद जो गुरु पद्मा संभवा थे तो उनके मदद से वो Bhutan आप बोल सकते हैं कि बुद्धिज़्म ट्रैवल किया। फिर उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रयत्न किए, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगे कि उनके हिसाब से, उनकी वजह से आप बोल सकते हैं कि Bhutan में जो बुद्धिज़्म है वो स्प्रेड हुआ, ठीक है।
उसके बाद जब हमारा हमारा India 19 यानी कि फिफ्टीन ऑफ अगस्त 1947 को इंडिपेंडेंस हो जाता है तो भूटान मतलब कई ऐसी, आप बोल सकते हैं कि कई ऐसी कंट्रीज थी जिन्होंने जो India था तो उसको एक इंडिपेंडेंट नेशन की तरह आप बोल सकते हैं कि रिकग्नाइज किया था, तो उनमें से भूटान भी एक था। तब इसे आप अगर बोलेंगे तो भूटान और जो India है तो उनके जो रिलेशनशिप्स है तो वो मतलब बोल सकते हैं कि टाइम के साथ और ज़्यादा ग्रो हो रहा है, then stronger भी हो रहा है। तो क्योंकि क्या है ना कि मतलब जो हिस्टोरिकल आप बोल सकते हैं टेंस रिलेशनशिप है तो वो मतलब हमारा एक बोल सकते हैं कि वो बोलते हैं ना दुश्मन के दुश्मन का दुश्मन अपना दोस्त, तो एग्जैक्टली वैसा नहीं है। बट क्या है ना कि चाइना अभी जो आप बोल सकते हैं कि चाइना भूटान पे भूटान को भी आप बोल सकते हैं प्रेशराइज करता है कि वो India की साइड से ना जाए। और then जो हमारा बोल सकते हैं कि हमारा कॉमन एनिमी जिसे आप बोल सकते हो चाइना है, यानी कि India और भूटान जो है तो चाइना के खिलाफ स्टैंड लेना पसंद करते हैं, ठीक है। तो ये भी एक अच्छी बात हो जाती है हमारी और भूटान के लिए, ठीक है। उसके बाद बायलैटरल रिलेशन जो है India और भूटान के, तो वो इन मतलब किस बेसिस पे फॉर्म हुए, उनका फाउंडेशन क्या है। तो 1949 में India और भूटान के बीच में एक ट्रीटी साइन हुई थी, तो उस ट्रीटी का नाम था treaty of peace and friendship of 1949। तो 1910 की अलग ट्रीटी है जो कि ब्रिटिश India के साथ हुई थी, और 1949 की जो ट्रीटी है तो वो इंडिपेंडेंट नेशन India के साथ हुई थी। तो इससे आप जरूर ध्यान में रखिएगा। उसमें भी ऐसे ही कई डिसीजंस लिए गए थे कि जो इम्पोर्टेंट जो आप बोल सकते हैं कि जो इम्पोर्टेंट जो एडवाइसेस है या फिर जो जो आप बोल सकते हैं डिसीजंस है तो वो India लेगा, क्योंकि उस टाइम पे आर्टिकल टू मेंशन करता है उस ट्रीटी में कि जो भूटान की जो फॉरेन पॉलिसी है तो उसमें India एज अ आप बोल सकते हैं कि गाइड का काम करेगा, गाइड का रोल प्ले करेगा, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा रिलेशन है, हम मतलब आप बोल सकते हैं कि एक पॉजिटिव पॉइंट आपको देखने को मिलता है। Then एक नई ट्रीटी मतलब जो इंडियन जो 1949 की जो ट्रीटी साइन हुई थी तो उसमें ये भी मेंशन किया गया था, उसमें एक क्लॉज ये भी था कि भूटान जो है तो वो आप बोल सकते हैं कि मतलब कितने भी जो आर्म्स है यानी कि जो आप बोल सकते हो जो शस्त्र है तो वो इम्पोर्ट कर सकता है उसके देश में अनटिल एंड अनलेस कि वो India को खतरा ना बने, ठीक है। तो ये भी एक ट्रीटी में मेंशन किया गया था। तो ये कुछ आप बोल सकते हैं कि अच्छे रिलेशन हुए। तो अभी हम डिस्कस करते हैं कि कुछ चैलेंजेस क्या है या फिर कुछ इश्यूज जो बनते हैं तो वो क्या है, ठीक है। आगे जाते हैं। तो अभी देखते हैं कि जो दोनों Nations है तो उनके बीच में इश्यूज क्या बनते आ रहे हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कि ऐसा कहा जाता है कि India जो है तो India निगेटिवली इम्पैक्ट कर रहा है खुद की इमेज को, सॉरी भूटान में, क्योंकि क्या होता है ना कि जो ट्रीटी साइन हुई है तो उस ट्रीटी में गाइड का रोल गाइड का रोल बताया गया है। बट कई बार क्या होता है कि भूटान की तरफ से एलिगेशंस लगते हैं कि India गाइड का आ, मतलब गाइड से ज़्यादा कुछ प्ले कर रहा है, और जो जो मतलब जो मतलब खुद जो डिसीजंस खुद लेने चाहिए जो खुद भूटान ले सकता है तो उसमें भी इंटरफेयर कर रहा है India. तो जो कि जो कि वहाँ के जो ऑफिसर्स है या फिर जो वहाँ की पब्लिक है या फिर जो जनता है वहाँ की, तो उन्हें पसंद नहीं आता है। तो उनका कहना है कि India जो है तो वो बिग ब्रदर की तरह प्ले कर रहा है, तो वो जो कि अच्छी बात नहीं है उनकी कंट्री के सोवरेनिटी के लिए, तो ये उनका कहना है। तो ये एक आप बोल सकते हैं कि इशू हो जाता है, चैलेंज होता है, चैलेंज हो जाता है।
देन उसके बाद ऐसा भी कहा, मतलब आप बोल सकते हैं कि वहाँ के जो पीपल है, भूटान के जो पीपल है, तो वो ये भी कहते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं कि India पे एलिगेशन ऐसे भी लगते हैं कि वहाँ पे जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर्स बन रहे, क्योंकि आपको अगर पता नहीं होगा तो भूटान से काफ़ी ज़्यादा जो रिवर्स है तो वो भी निकलती है, तो उसकी वजह से वहाँ पे जो आप बोल सकते हैं कि रिन्यूएबल सोर्सेज की जो आप हम बोल सकते हैं कि जो प्लांट्स है तो वो ज़्यादा लगा सकते हैं, हाँ, लगा सकते हैं। तो वहाँ पे कोई भी जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लगता है India की तरफ से, तो वहाँ पे India पे एलिगेशंस लगते हैं कि India उनके देश के लिए नहीं बल्कि खुद के देश के लिए, या फिर जो आप बोल सकते हैं कि out of the self interest ये चीज़ क्या कर रहा है, मतलब खुद के सेल्फ इंटरेस्ट के लिए ये सब जो चीज़ें हैं यानी कि हाइड्रो पावर प्रोडक्शन है तो वो भूटान में लगा रहा है, तो जो कि भी मतलब एक और एलिगेशन आप बोल सकते हैं। देन भूटान की मतलब ऐसा कहा जाता है कि जो जो, जो प्रॉफिटेबिलिटी है, जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट वहाँ पे लग रहे हैं, जो India या फिर जो भूटान को प्रॉफिट होना चाहिए तो वो भूटान को प्रॉफिट नहीं हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जो है तो वो India ही उठा के ले जा रहा है। और ऐसे कई सारे प्रोजेक्ट्स यानी कि वाइन वाइन प्रोजेक्ट जिसे आप बोल सकते हैं, सोलर जो प्रोजेक्ट बोल सकते हैं, तो उनके लिए भी बीड लगा रहा है India. तो वहाँ के जो जो भूटान के जो ऑफिसर्स है या फिर जो पीपल है वहाँ पे वहाँ पे तो उनके लिए कंसर्न की चीज़ बन रही है कि मतलब India जो है तो ज़्यादा एक्सेसिवली आप बोल सकते हैं कि उसका जो रोल है तो वो प्ले कर रहा है भूटान में, जो कि उनके देश के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको पता होगा कि आसाम में जो अलग अलग जो आप बोल सकते हैं कि वहाँ पे आपने मतलब सुना होगा बहुत बारी बार कि वहाँ पे जो आप बोल सकते हैं कि नक्सलवादी है या फिर जो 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 वहाँ पे जो आप बोल सकते हैं कि जो मिलिटेंट्स है यानी कि जो मिलिटेंट आउट आउटफिट्स है तो वो भी उनके जो बेस कैंप्स है तो वो वहाँ पे यानी कि बांग्लादेश हुए, देन चाइना हुआ, देन उसके बाद भूटान हुआ, नेपाल हुआ, तो वहाँ पे आप बोल सकते हैं कि ये जो इंसर्जेंसी जो ग्रुप्स है तो उनके जो बेस कैंप्स है, जो बेस कैंप्स है तो वो यहाँ पे लगाए जाते हैं। <clears throat> तो दोनों दोनों देश को इनके अगेंस्ट भी लड़ना पड़ता है। तो वो जो कि मतलब एक जो इंडियंस जो इंसर्जेंसी ग्रुप्स है तो वो भूटान में जाके बेस कैंप्स क्रिएट कर रहे हैं तो वो भूटान के लिए प्रॉब्लम हो जाती है। तो वो मतलब बोल सकते हैं कि फ्रिक्वेंटली कहता है India को कि इन चीज़ों से उनको जल्दी से जल्दी टैकल करना पड़ेगा क्योंकि वो भूटान को प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपने समझ ली कुछ इश्यूज क्या थे दोनों Nations के बीच में, तो ठीक है। तो ये जो आप बोल सकते हैं चैलेंजेस है तो वो मतलब टाइम के साथ हो सकता है कि इन दोनों के देश के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग है या फिर जो चैलेंजेस है तो वो जल्दी से जल्दी मिट जाए, क्योंकि हम भूटान को खोना नहीं चाहते, क्योंकि वो अगर चाइना के साइड में चला गया तो चाइना का जो रोल है तो वो और बढ़ जाएगा साउथ एशिया में, ठीक है। देन आगे जाते हैं, तो ये जो आप देख सकते हैं डोकलाम प्लेटू, तो वो भूटान का एरिया है, ठीक है। और यहाँ पे चाइना उसका आप बोल सकते हैं कि चाइना जो उसका जो मतलब जो डोमिनेंस है वो इस्टेब्लिश करना चाहता है, क्योंकि अगर वो यहाँ पे डोकलाम डोकलाम प्लेटू पे अगर उसका खुद का डोमिनेंस इस्टेब्लिश कर लेते हैं तो वहाँ पे आपको एक छोटा सा कॉरिडोर दिखेगा जो रेस्ट ऑफ द India को नॉर्थ ईस्ट India के साथ कनेक्ट करता है, जिसका नाम है सिलीगुड़ी कॉरिडोर, इसे चिकन नेक भी कहा जाता है। तो वो अगर मतलब यहाँ पे डोकलाम प्लेटू पे अगर चाइना आ जाता है तो वो India को दिक्कत कर सकता है, ठीक है। तो एक निगेटिव चीज़ आपको देखने को मिली और एक पॉजिटिव चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि जो नेपाल के जो स्टूडेंट है तो वो बहुत सारे स्टूडेंट India में पढ़ने आते हैं, उनको स्कॉलरशिप भी मिलती है, जो कि एक India और भूटान के देश देश के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है, ठीक है, एक पॉजिटिव पिक्चर है, ठीक है। देन आगे जाते हैं। देन अभी कंट्रीज के बीच में Comparison करेंगे कि दोनों देश के जो दोनों देश है तो उनमें क्या क्या हम Comparison कर सकते हैं। तो India का जो ऑफिशियल नेम है तो वो है रिपब्लिक ऑफ India, ठीक है। देन उसके बाद भूटान की, भूटान के जो, भूटान का जो ऑफिशियल नेम है तो वो है किंगडम ऑफ भूटान, तो आप समझ सकते हैं, ठीक है। देन India का एंथम है जनगण मन, वही भूटान का एंथम है दी थंडर ड्रैगन किंगडम। जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया था कि वहाँ पे जो ड्रैगन है तो मिथिकल क्रिएचर है उनका, और वो उन, उसे बहुत मानते हैं, ठीक है। देन India की कैपिटल न्यू दिल्ली, वही भूटान की कैपिटल है थिम्पू। देन India की लार्जेस्ट सिटी मुंबई है, भूटान की लार्जेस्ट सिटी भी थिम्पू ही है, मतलब थिम्पू जो कि कैपिटल है और लार्जेस्ट सिटी भी है, ठीक है। India को इंडिपेंडेंस मिला था फिफ्टीन ऑफ अगस्त 1947 को। देन भूटान को इंडिपेंडेंस डे कहने से अच्छा है कि वहाँ पे आप बोल सकते हैं कि वहाँ का जो, वहाँ के जो किंग डायनेस्टीज है तो वो seventeen of seventeen of December nineteen seven को इस्टेब्लिश हुई थी, तो वो नेशनली इसे कंसिडर करते हैं। जो कि जो वांगचुक फैमिली है तो वो इस्टेब्लिश हुई थी 1907 में, तो उससे वो आप बोल सकते हैं कि नेशनल डे कंसिडर करते हैं। देन India के प्रेसिडेंट है ऑनरेबल द्रौपदी मुर्मू। वही भूटान में जो आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे ड्रुक गैल्पो, अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन गलत हो रहा है तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। तो ड्रुक गैल्पो का मतलब होता है ड्रैगन किंग। अगर हम उसका सरल भाषा में अगर आप बोल सकते हैं ट्रांसलेशन करें तो उसका मीनिंग होता है ड्रैगन किंग, या फिर आप जिसे लेमन डेफिनेशन में किंग भी बोल सकते हैं कि इनको आपने बहुत बार देखा होगा, इनका नाम है जिग्मे खेसर नामग्येल वांगचुक, तो इनको आपने बहुत बार देखा भी होगा टीवी पे। तो ये जो है तो ये है वहाँ पे आप बोल सकते हैं कि हेड ऑफ द स्टेट जिसे आप बोल सकते हैं, ठीक है। देन India के प्रेसिडेंट है ऑन India के सॉरी India के प्राइम मिनिस्टर है ऑनरेबल नरेंद्र मोदी। वही भूटान के प्राइम मिनिस्टर है लोताय शेरिंग, ठीक है। देन India के ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी एंड इंग्लिश। वही भूटान की ऑफिशियल लैंग्वेज ही है, नेशनल लैंग्वेज नहीं बोल रहा, ऑफिशियल लैंग्वेज। तो भूटान की ऑफिशियल लैंग्वेज है जोंका, ठीक है। तो आप इसे अगर सुनना चाहते हो तो सुन भी सकते हैं, ठीक है। देन आगे जाते हैं। तो ये जो आपको पिक्चर दिखाई दे रही है तो एक बुद्धिस्ट टेंपल है जो कि बहुत बार अगर भूटान का नाम आता है तो भूटान के नाम के साथ ये जो पिक्चर है वो जरूर आपको आपने बहुत बार देखी होगी। तो इसका नाम है Paro Taktsang Temple, जो कि एक बुद्धिस्ट टेंपल है, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस टेंपल है, ठीक है। आप यहाँ पे जा, जा भी सकते हैं, देख सकते हैं, और यहाँ पे इंडियन रूपी भी चलता है, ठीक है। देन India का एरिया है thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three square kilometre. वही भूटान काफ़ी छोटा देश है, आपने India के रिस्पेक्ट में उसे देख ली है, तो उसका एरिया है thirty eight thousand three hundred ninety four square kilometre, जो कि बहुत छोटा है, ठीक है। देन India की पॉपुलेशन है one hundred and forty one crore, वही भूटान की पॉपुलेशन है seven lakh twenty seven thousand one hundred and forty five, ठीक है।
Then India में मेजोरिटी रिलीजन है हिंदुइज्म, जिसे 79.8% पीपल फॉलो करते हैं। वही भूटान का मेजोरिटी रिलीजन है बुद्धिज्म, वहाँ पे बुद्धिज्म को मेजर मेजरली जो पीपल है तो वो फॉलो करते हैं, जिसमें 84.3% पीपल जो है तो बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं। तो उसके बाद हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं, उसके बाद फिर क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते हैं, ठीक है। देन गवर्नमेंट टाइप India का है फेडरल पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक, इसका मीनिंग हमने काफ़ी ज़्यादा बार मतलब मतलब बोल सकते हैं कि डिस्कस कर लिया है। वही अगर गवर्नमेंट टाइप अगर आप भूटान का देखेंगे तो इसमें unitary parliamentary semi constitutional monarchy, मतलब यहाँ पे भूटान को यूनिटरी का मतलब आपको पता है, पार्लियामेंट्री मतलब पार्लियामेंट्री का आपको मतलब पता है, सेमी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन भी है, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को भी माना जाता है। उसी के साथ उनका एक खुद का मोनार्क भी है जिसे ड्रैगन किंग कहा जाता है, ठीक है। तो ये सेमी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब हो जाता है। देन India की जीडीपी नॉमिनल अगर देखेंगे तो वो है 3.46 ट्रिलियन डॉलर्स। वही अगर भूटान की जीडीपी नॉमिनल देखेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा कम है, जो जो कि है 2.6 बिलियन डॉलर्स, ठीक है। देन जीडीपी अगर हम परचेसिंग पावर पैरिटी के हिसाब से देखेंगे तो India की है 11.66 ट्रिलियन डॉलर्स। वही अगर भूटान की देखेंगे तो वो है 9.8 बिलियन डॉलर्स, ठीक है। ट्रिलियन और बिलियन में फ़र्क है। देन India की करेंसी है इंडियन रूपी। वही अगर हम भूटान की करेंसी देखेंगे तो भूटान की करेंसी है गुलड्रुम, जिसे शॉर्ट में बी टी एन भी कहा जाता है, और वहाँ पे इंडियन रूपी भी चलता है, मतलब आप खुद का यहाँ का इंडियन रूपी भी वहाँ पे जाके यूज कर सकते हैं, ठीक है। देन आगे जाते हैं, तो ये जो आपको पिक्चर दिखाई दे रही है जिसका नाम है एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, जो कि मतलब जो जो मतलब बहुत सारे जो देश है तो वो मिलके कर रहे हैं, जिसे जिसका नाम है Shantir Ogroshena. तो इसके बारे में अभी तो पढ़ने का टाइम नहीं है, बट अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो गूगल पे जाके इसका नाम डाल के आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो India में मेन मेन इंडस्ट्रीज है आयरन एंड स्टील, IT भी मेन इंडस्ट्रीज है यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी स्लोली स्लोली ग्रो हो रही है ग्रेजुअली। देन मेन इंडस्ट्रीज अगर हम भूटान में देखेंगे तो भूटान में ज़्यादा आप बोल सकते हैं कि जिस तरीके से अदर कंट्रीज में डेवलपमेंट हो रहा है तो वो उस, उनका डेवलपमेंट कहीं और अलग है। अगर आप मतलब देखेंगे कि अगर कोई जो रॉयल फैमिली है वहाँ पे वहाँ की, वहाँ अगर कोई आप बोल सकते हैं बेबी का बेबी का बर्थ होता है तो वहाँ पे सब लोग मिलके पेड़ लगाते हैं, तो उनकी डेवलपमेंट की जो डेफिनेशन है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है और खुश भी है वो, ठीक है। तो वो ऐसा मतलब ऐसा नहीं सोचते कि हमारा जो कंट्री है तो वो डेवलप नहीं है। तो वहाँ के मेन इंडस्ट्रीज है agriculture, then cement, hydro power, ठीक है। लिटरेसी रेट अगर देखेंगे तो लिटरेसी रेट है India का 77.7%, वही भूटान का लिटरेसी रेट है 73.06%। अनएम्प्लॉयमेंट रेट India में 6% है, वही अगर भूटान में अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखेंगे तो 4.10% जो पीपल है वहाँ पे तो वो अनएम्प्लॉयड है। देन लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखेंगे India की तो वो है 70.19 ईयर्स 2022 के हिसाब से। वही अगर लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट अगर आप भूटान का देखेंगे तो वो है 72.47 47 ईयर्स, ठीक है। अगर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखेंगे तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 0.63 है India का, जो कि मीडियम कंसिडर किया जाता है। बट अगर Bhutan का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स देखेंगे तो 0.66 है, जो कि एकदम स्लाइटली ज़्यादा है India से, तो समझ सकते हैं India को काम करने की ज़रूरत है, तो वो भी मीडियम ही कंसिडर किया जाता है। Then गिनी इंडेक्स देखेंगे तो गिनी इंडेक्स India में है 35.7, जो कि मीडियम कंसिडर किया जाता है। वही अगर भूटान में गिनी इंडेक्स देखेंगे तो वो है 37.4, जो कि आल्सो मीडियम ही कंसिडर किया जाता है। Then India में जो एयरपोर्ट्स है तो 137 एयरपोर्ट्स है। वही अगर भूटान में मेजर एयरपोर्ट्स देखेंगे तो उसमें चार एयरपोर्ट्स आते हैं, क्योंकि देश काफ़ी छोटा है, उसमें सिर्फ एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और बाकी तीन डोमेस्टिक आप बोल सकते हैं कि एयरपोर्ट्स है। Then marine ports अगर देखेंगे तो India के पास थर्टीन मेजर मराइन पोर्ट्स है, बट भूटान के पास कोई भी मराइन पोर्ट नहीं है। वो दूसरे के आप बोल सकते हैं कि जो India के मराइन पोर्ट है तो उससे अपना बिजनेस चलाता है, क्योंकि एक लैंडलॉक कंट्री है, आजू बाजू में कोई भी वाटर रिसोर्स नहीं है, तो इसके लिए खुद का मराइन पोर्ट्स वहाँ पे नहीं है, ठीक है। Then आगे जाते हैं तो यहाँ पे जो पिक्चर आप देख सकते हैं तो एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट प्लांट है, sorry hydro power project project है जिसका नाम है खोलोंगचू। तो ये का हाल ही में बहुत ज़्यादा बार न्यूज़ में रहा है, तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ लिया आप। तो ये India और भूटान के बीच का एक बोल सकते हैं कि हाइड्रो पावर प्लांट है जिसका नाम है खोलोंगचू, ठीक है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देखेंगे तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का इंडेक्स अगर India के देखेंगे तो वो है 49, वही पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भूटान के देखेंगे तो वो है 71। आप समझ सकते हैं कि कहाँ पे ज़्यादा है। करप्शन इंडेक्स देखेंगे तो करप्शन इंडेक्स India में 60 कंसिडर किया जाता है, जो कि बैड है। वही अगर करप्शन इंडेक्स आप भूटान का देखेंगे तो वहाँ पे 32 है, आप समझ सकते हैं कितना कम है वो, जो कि मॉडरेट मॉडरेट कंसिडर किया जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि मतलब हमसे छोटा है तो हमसे कुछ चीज़ों में अच्छा नहीं हो सकता, बहुत सारी चीज़ों में अच्छा भी हो सकता है, हम बहुत सारी जो चीज़ें हैं तो उनसे भी सीख सकते हैं। हेल्थ के हिसाब से देखेंगे तो हेल्थ के हिसाब से India का इंडेक्स है 35, वही भूटान का हेल्थ इंडेक्स है 40, मतलब यहाँ पे भी हमसे थोड़ा आगे है, ठीक है। एवरेज इनकम देखेंगे तो एवरेज इनकम India में है two thousand one hundred seventy U S dollars, वही एवरेज इनकम भूटान में देखेंगे तो वह है two thousand eight hundred forty U S dollars, मतलब यहाँ पे यहाँ पे भी डिफरेंस है, यहाँ पे भी भूटान के एक पर्सन का जो एवरेज इनकम है तो वो India के मुकाबले ज़्यादा है, ठीक है। सी ओ टू इमिशंस की बात करें तो C O two emissions two point four six billion ton करता है India. वही अगर भूटान की बात करेंगे तो भूटान सिर्फ और सिर्फ one point zero five million ton करता है, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे पेड़ भी है, वहाँ पे जो हरियाली है वो बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे लोग बहुत अवेयर है उन चीज़ों को लेके, इसलिए वहाँ पे मतलब वो जो उनकी जो डेवलपमेंट की डेफिनेशन है वो बाकी कंट्रीज से, बाकी वर्ल्ड से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, ठीक है। इन्फ्लेशन रेट देखेंगे तो इन्फ्लेशन रेट है five point thirteen percent India में, वही इन्फ्लेशन रेट अगर आप भूटान में देखेंगे तो वही seven point thirty five percent. Defence budget की बात करेंगे तो डिफेंस डिफेंस बजट India का है seventy six point eight eight billion dollars, वही डिफेंस बजट ऑलमोस्ट आप कंसिडर कर सकते हैं कि निग्लिजिबल है भूटान में, क्योंकि वहाँ की जो मतलब अगर मिलिट्री पावर रैंकिंग के हिसाब से India का नंबर देखेंगे तो India फोर्थ नंबर पे आता है। और मिलिट्री पावर रैंकिंग में भूटान की बात करेंगे तो वन, हाँ, वन हंड्रेड फोर्टी टू कंट्रीज में से वन हंड्रेड फोर्टी फर्स्ट नंबर पे आता है। मतलब आप समझ सकते हैं कि लास्ट से सेकंड नंबर पे आता है भूटान, क्योंकि ऑलमोस्ट निग्लिजिबल आप बोल सकते हैं खर्चा करता है खुद के डिफेंस पे। तो आप समझ सकते हैं कि उनकी जो डेफिनेशन है डेवलपमेंट की वो डिफरेंट है, ठीक है। देन आगे जाते हैं तो, तो आप एक यहाँ पे कोट है, तो कोट में कहा गया है कि मतलब ये पीएम नरेंद्र मोदी जी ने कहा था, तो वो कहा था कि Bharat for Bhutan and Bhutan for Bharat, India stands committed to Bhutan happiness and progress. तो मतलब समझ सकते हैं कि India और जो भूटान के जो रिलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और आगे जाके भी अच्छे रहे, क्योंकि हम मिलके मतलब हम मिलके ही जो चाइना है तो उनको टैकल कर सकते हैं, बाकी जो प्रॉब्लम्स है तो उनके साथ डील कर सकते हैं, जो चैलेंजेस है तो उनके साथ डील कर सकते हैं। तो यही ऐसे जो रिलेशंस है। तो आप देख सकते हैं जो पीएम नरेंद्र मोदी जी है तो इनके साथ जो आप देख सकते हैं तो ये जो भूटान के जो किंग है वांगचुक, तो इनकी पिक्चर है, तो आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही रिलेशंस बने रहे अच्छे और दोनों देश मिलके एक दूसरे का एक दूसरे के साथ से आगे बढ़े, वो ऐसे ही चाहते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो कंप्लीट होता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अगर किसी की हेल्प हो सकती है तो उनके साथ आप शेयर कर सकते हैं, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। And that's it, thank you.